गाइस आज हम बताएंगे होर्ण की अवाज कैसे बढ़ाएं गाइस जब होर्ण खराब हो जाता है तो अवाज बहुत कम निकालता है या फिर अवाज बलुकल ही नहीं निकालता है तो बहुत कम निकालता है और अवाज फटी फटी आती है और अवाज बलुकल भी साप नही तो अभी आपको हम चेक करांगे फिर दिखाएंगे आवाज कैसे बढाएं और कैसे वाज सही करें अगर हार्न अवाज बल्गल नहीं देता तो वह दूस्तों पताएं किस तरीके के अवाज सही करनी मैं तो जाइस आपको सबसे पहले हम चेक करते आज कि यह हारन स्टार्ट तो गैस मेरा नाम है अजय आप देखने हैं अजय मेकनिक यूटूब चैनल तो जाकर दोस्तों सब्सक्राइब करने और वैल लाकिन आल प्रेस करने हैं ताकि अच्छी वीडियो आपको हमेशा बिलती रहे तो चलिए बिना देरी की वीडियो वरता है स्टार्ट त सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए हम बताएंगे किस तरीके से आवाज सही कर नहीं है कि इसे लूज करने से आवाज आती है या फिर टैट करने से वाज आती है तो गायस हम एक बार आपको और चेक करा देते हैं यहार्न कैसी वाज निकालता है इसमें दो हारन लगें और डवल हारन पर बुलकल सौंड बेका रहता है तो सबसे पहले हम हारन सही करते हैं फिर आपको दिखाएंगे डवल हारन की आवाज सुना कर तो गायस आपको लेना है प्याचकस अब बताते हैं दोस्तों इस क्रूब को टैट करना है या फिर या तो हम बजाकर देख लेते हैं फिर तो गायस मैंने थोड़ा सा यह अपको टैट किया है अब बजाकर देखते हैं हारन आवाज कैसी यह तो गायस हवारन वह अपनी अवाज हलकेल के सही निकाल रहा है अब थोड़ा इस मेश को हम और टैट करेंगे तो दोस्तो इतना पेंच में दिया है तो अब बजा कर दिखाएंगे पर दौत एक मपी तो वस्थी था रही है तो ड़ा पैस और हम टइट करेंगे इसको कि तो गैज यह देखिए हार नहीं आवाज है ब्लकुल तो हम इस कुरू को थोड़ा टाइट और करेंगे तो गैस आवाज है बल्कुल सही हो चुकी है आपको दुबारा सुना करें यह देखें दोस्तों आवाज बल्कुल सही हो चुकी है दोस्तों हम थोड़ा प्याच और थोड़ा टाइट करेंगे देखते हैं कि आवाज है दो गैस वाज हो दिद्विक निया रहा है थोड़ा पने चम और करेंगे अब तो के इसकी आवाज है वो वर्यों थे लिए लिए तो हम थोड़ा और इसको टैट कर देंगे फिर आवाज है बलुक्ल तो थोड़ा लूज और करेंगे तो थोड़ा दोस्तों लूज करते हैं जादा टैट हो गया है अवाज है दोस्तों बलुकुल सही होगी तो दोस्तों आवाज होरन की है वो इसी स्कूरू से सही होती है अगर आपकी वाज का होरन बलुकुल नहीं बचता या फिर बचता है तो आवाज फटी फटी निकालता है या फिर आवाज कम देता है तो इसी स्कूरू से दोस्तों आवाज सही कर सकते हैं सबसे पहले दोस्तों इस पेंच को टैट करें अगर टैट करने से आवाज सही नहीं तो गैस अब हम आपको चेक कराते हैं दोनों हरन की अवाज ये देखिए आप लोग नोटिस करिए देखिए दोस्तों कितनी अच्छी अवाज आ रही है कि गैस दो हरन की वाज यह बहुत ज़्यादा अच्छी वाज आ रही है और आप लोग दो हरन लगाना चाहते हैं तो आप लोग अपनी वाज कम निकलती है तो उसी इसक्रू से आप लोग वाज सही कर सकते हैं अगर दूस्तों आपके पास यह यह लेग है तो आप लोग तरही करने के अबवाज सही कर सकते हैं